Hello everyone, welcome back to the channel. तो हम jee mains की revision series देख रहे हैं जिसके अंदर हम most frequently asked previous year questions, specially जो रिसेंट टाइम में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं उन पर अपन बात कर रहे हैं। और आज हम binomial theorem की बात करेंगे। और लास्ट टू इयर्स के या थ्री इयर्स के क्वेश्चंस के अंदर हमने ये देखा है कि coefficients पर बहुत बहुत सारे सवाल आते हैं। तो हम ये देखेंगे कि कोफिशिएंट पे किस तरह के सवाल आते हैं और एक ब्रीफ revision देखेंगे जिसमें अपन कोफिशिएंट निकालने की बात करेंगे। तो फटाफट से एक बार कोफिशिएंट निकालना जनरल टर्म रिवाइज कर लेते हैं। तो अगर मान लेते हैं कि हमारे पास इसके केस के अंदर कोई भी binomial expansion है या एक्सप्रेशन है, जैसे a प्लस बी की पावर n, तो इसका जनरल टर्म लिखते हैं अपन एन सी आर ए की power n minus r b की पावर r। ये आपके binomial expansion का कोई भी T R plus one term देता है। T R plus one term का मतलब अगर मान लो फोर्थ टर्म चाहिए तो अपन यहाँ पे आर को थ्री रखेंगे, टेंथ टर्म चाहिए तो आर को नाइन्थ रखेंगे। तो जनरल टर्म बनाकर अपन binomial expansion का कोई भी टर्म का कोई भी कोफिशिएंट निकाल सकते हैं जिस पर ये लेक्चर बेस्ड है। इसके अलावा अभी पिछले एक दो साल के अंदर मल्टीनोमियल के भी सवाल आ रहे हैं। मल्टीनोमियल को बिल्कुल सिंपल भाषा में समझे बेटा, तो मान लो जैसे दो की जगह ये तीन टर्म आ गए, ठीक है। तो अब अगर इसका जनरल टर्म लिखना है तो आप क्या करेंगे, ए पर भी कोई पावर आएगी, बी पर भी कोई पावर आएगी और ऐसा समझ लो कि सी पर भी कोई पावर आएगी, ठीक है। और यहाँ कोफिशिएंट में एन फैक्टोरियल के नीचे ए पे जो पावर है उसका फैक्टोरियल, बी पे जो पावर है उसका फैक्टोरियल और सी पे जो पावर है इसका फैक्टोरियल आ जाएगा। और क्योंकि इस पावर के ही अपन ने ये तीन टुकड़े किए हैं, अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री, तो आप ऐसा समझ सकते हो कि यार alpha one, alpha two, alpha three इनको ऐड करने पर एन आना जरूरी है। तो इस मल्टीनोमियल का कोई भी टर्म इस तरीके से लिखा जा सकता है। और तीन टर्म की कोई ऐसी लिमिट नहीं है बेटा। मान लो a plus B plus C plus D है, है ना, एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो ट्वेंटी, तो इसके अंदर ए पे भी कोई पावर आएगी, बी पे भी कोई पावर आएगी, सी पे भी कोई पावर आएगी, डी पे भी कोई पावर आएगी और कोफिशिएंट में इन सब के साथ मल्टीप्लिकेशन में ट्वेंटी फैक्टोरियल जो भी पावर्स अपन ने लगाई है alpha one, alpha two, alpha three, alpha four, सबका फैक्टोरियल आ जाएगा, सच दैट अल्फा वन, टू, थ्री, फोर इन सब का सम किसके बराबर होगा, ट्वेंटी। और सारे नॉन नेगेटिव है, नॉन नेगेटिव मतलब जीरो या जीरो से बड़े हैं और ट्वेंटी के तो आगे जा नहीं सकते ऐसा। और एक और अच्छा बोनस टिप मैं आपको देना चाहूंगा, हालांकि अभी पिछले दो साल में इस पे नहीं आया है, एक negative binomial expansion भी होता है जिसमें पावर फ्रैक्शन होती है या नेगेटिव इंटीजर, नेगेटिव नंबर भी हो सकती है। तो उसके अंदर एक स्पेशल टाइप का अपन एक्सपेंशन देखते हैं, वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन का। तो एन अब यहाँ पर अभी के लिए जो मैं formula लिखने जा रहा हूं उसमें एन एक नेचुरल नंबर का काम करेगा और क्योंकि मैंने माइनस लगा दिया है तो ये नेगेटिव इंटीजर दिखेगा, जैसे वन माइनस एक्स की पावर माइनस फोर। इसमें बेटा अगर आपको एक्स की पावर आर का कोफिशिएंट निकालना है तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हो जैसे आप Permutation Combination में फिक्टिशियस पार्टीशन या बेगर्स मेथड बोलते हैं जिसको, कि हम आर चीजें एन बेगर में बांट रहे हैं, है ना। तो ये अपने पास आ जाएगा r plus n minus one C n minus one.
जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपको x की पावर सेवन का कोफिशिएंट चाहिए वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री के अंदर, तो मतलब आपने सेवन चीजें थ्री बैगर में बांट रहे हैं आप, तो seven plus three minus one C three minus one. इन तीन आइडियाज पर बेस्ड अपन बाइनोमियल कोफिशिएंट पर पूछे जाने वाले सारे मेंस के सवालों के आंसर, आंसर दे सकते हैं। इनके अलावा दो और टाइप के सवाल आते हैं। एक आता है बाइनोमियल कोफिशिएंट की प्रॉपर्टीज पर बेस्ड उसका समेशन, जो इस बार बोल रहे हैं कि रिमूव्ड सिलेबस का पार्ट है, पर हम पहले से श्योर नहीं हो सकते क्योंकि मेंस में कुछ भी आ सकता है। और इसके ही बराबर वेटेज का एक और पोर्शन है जिसमें remainders पे सवाल आते हैं और बेटा बहुत सारे सवाल आते हैं। तो मैंने अभी जस्ट रिसेंटली उसका वीडियो पोस्ट किया था, तो मैं लिंक के अंदर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जरूर इस वीडियो के बाद जाकर उसको भी जरूर देखें, उससे आपको काफी फायदा मिलेगा। फिलहाल अपन फटाफट सवाल पर आ जाते हैं और प्रैक्टिस के लिए आप पॉज करके साथ में सवाल कर सकते हैं। कुछ भी नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप मैं जो कर रहा हूं उसको फॉलो करें और वीडियो के बाद सारे सवाल खुद से दोबारा ट्राई करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन से आते हैं। इसमें पहले तीन टर्म्स के कोफिशिएंट का सम दे रखा है 376, तो पहले तीन टर्म्स हम निकालेंगे, उनका कोफिशिएंट इकट्ठा करेंगे और उनको ऐड कर देंगे। तो पहला टर्म अगर लेंगे तो आर जीरो हो जाएगा, तो बेटा ये बन जाएगा एन सी जीरो, एक्स की पावर में आ जाएगा एन माइनस जीरो और minus three by x square की पावर में आ जाएगा यहाँ पर इसके केस के अंदर zero. N C R A की power n minus r B की पावर आर. सेकेंड टर्म लेंगे अगर तो आर वन आएगा, तो ये बन जाएगा एन सी वन, एक्स की पावर में अपने पास आ जाएगा एन माइनस वन और minus three by x square की पावर में आ जाएगा वन। और थर्ड टर्म लेंगे तो ये आ जाएगा एन सी टू, एक्स की पावर में आ जाएगा एन माइनस टू और minus three by x square की पावर में क्या आ जाएगा टू। अब हमें सिर्फ कोफिशिएंट से मतलब है, क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कोफिशिएंट, तो हम एक्स को भी इग्नोर करेंगे, कोफिशिएंट इकट्ठा करते हैं। तो N C zero minus three की पावर जीरो ये इसका कोफिशिएंट है, इधर N C one minus three की पावर वन आएगा और इधर N C two minus three की पावर टू आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर सकते हैं, एन सी जीरो वन होता है, माइनस थ्री की पावर जीरो भी वन है, एन सी वन एन होता है और माइनस थ्री की पावर वन माइनस थ्री है। एन सी टू को आप n n minus one by two factorial लिख सकते हैं, सब कुछ सिंपल करने के बाद, और माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन है। अब यहाँ सिंपल एक क्वाड्रेटिक बन जाएगी nine into n n minus one by two factorial plus n into minus three plus one बराबर थ्री सेवेंटी सिक्स। अब आई होप बेटा इसके आगे आप कर सकते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। यहां से एन की दो वैल्यू आ सकती है, पर हमें एन की कौन सी वैल्यू लेनी है जो नेचुरल नंबर है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सिंपल सिंपल लड्डू लड्डू सवाल इसी तरह के और देखते जाएंगे। ये है जैसे बड़ा ही आसान सवाल है, x की पावर माइनस सिक्स का कोफिशिएंट पूछा है अपन को इसके अंदर, तो अपन x की पावर माइनस सिक्स का कोफिशिएंट निकाल सकते हैं यहाँ पे इसके अंदर। तो पहले जनरल टर्म लिखेंगे सबसे पहले, तो ये बनेगा nine C R फोर एक्स बाई फाइव की पावर में अपने पास आ जाएगा आर नाइन माइनस आर और finally five by two x square की पावर में आ जाएगा आर। तो कॉन्स्टेंट्स को बाहर ले लेते हैं, नाइन सी आर बाहर आ जाएगा, है ना, फोर बाई फाइव की पावर नाइन माइनस आर भी बेटा बाहर आ जाएगा, फाइव बाई टू की पावर आर भी बाहर आ जाएगा। एक्स पे पहले नाइन माइनस आर है और डिनोमिनेटर में नीचे एक्स स्क्वायर पे आर है, मतलब एक्स की पावर टू आर नीचे है, तो डिवाइड करेंगे तो ये पावर नेगेटिव होकर सब्ट्रैक्शन में आ जाएगी। तो ये बन गया नाइन माइनस थ्री आर और हमें एक्स की पावर माइनस सिक्स चाहिए, यानी नाइन माइनस थ्री आर बराबर माइनस सिक्स आना चाहिए। यहाँ से आर फाइव आ जाएगा, तो हमारा कोफिशिएंट यहाँ आर फाइव रख के निकाल लेंगे, क्या आ जाएगा nine C five four by five की पावर नाइन माइनस फाइव और फाइव बाई टू की पावर फाइव। अब आप इसको मल्टीप्लाई करके वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। कभी अगर आपका आर फ्रैक्शन में आ जाए तो वो पॉसिबल नहीं है, एनसीआर में आर फ्रैक्शन नहीं होता, आर एक होल नंबर होता है जीरो से एन तक। तो अगर आर फ्रैक्शन में आ जाए कभी तो इसका मतलब वो टर्म पॉसिबल ही नहीं है और कोफिशिएंट जीरो हो जाएगा। ठीक है, अगला नेक्स्ट पे आ जाते हैं, पॉज करके अब आप खुद ट्राई करेंगे। कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन हमें दे रखा है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन के लिए हमें यहाँ पे जनरल टर्म निकालना पड़ेगा। जनरल टर्म क्या आएगा हमारे पास, sixty C R root x के नीचे हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पे फाइव की पावर वन बाई फोर, तो यहाँ पर बाहर पावर में क्या आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी माइनस आर और यहाँ पर आ जाएगा रूट फाइव अपॉन एक्स की पावर वन बाई थ्री और इसके साथ यहाँ पर हमारे पास पावर में क्या आ जाएगा आर। तो फिर से वही करेंगे, जो कांस्टेंट टर्म्स है उन सारे कांस्टेंट टर्म्स को अपन क्या ले लेंगे यहाँ पे बाहर ले लेंगे। तो यहाँ पे वन बाय फाइव की पावर वन बाय फोर के साथ सिक्सटी माइनस आर आ जाएगा। दूसरे वाले के अंदर बेटा रूट फाइव दे रखा है तो रूट फाइव की पावर आर आ जाएगा। अब एक्स को इकट्ठा करो, रूट एक्स का मतलब एक्स की पावर हाफ और साथ में सिक्सटी माइनस आर है तो मल्टीप्लाई होके बना देंगे half into sixty minus R, या डिनोमिनेटर में one by three into R है तो वो सब्ट्रैक्शन में चला जाएगा। अब क्योंकि आपको एक्स की पावर टेन चाहिए तो ये वाला जो आपका एक्सप्रेशन है sixty minus R by two minus R by three, ये किसके बराबर आना चाहिए हमारे पास टेन के बराबर। तो अब आप यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे तो one eighty minus five R आ जाएगा सिक्सटी के बराबर। तो आई थिंक यहाँ से आर की वैल्यू ट्वेंटी फोर के अराउंड अपने पास आ जाएगी ऐसा। तो कैलकुलेशन एक बार आप खुद से भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कैलकुलेशन का हमें यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। ध्यान रख के कैलकुलेशन अगर अपन सही से करेंगे तो इस तरह के सिंपल क्वेश्चन के अंदर अपन आराम से आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर फिर हमें इसके केस के अंदर पूछा है कि फाइव की पावर के इंटू एल है, एल जो है वो को प्राइम है फाइव के साथ, मतलब एल के अंदर फाइव का कोई भी फैक्टर नहीं बचना चाहिए, जो भी फाइव का फैक्टर है वो बाहर आ जाना चाहिए। तो फाइव की क्या हाईएस्ट पावर है ये बताना है अपन को। तो अब अपन आर ट्वेंटी फोर यहाँ रख देंगे, आर ट्वेंटी फोर रखेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास sixty C twenty four, sixty minus twenty four होता है थर्टी सिक्स और यहाँ पर आ जाएगा वन अपॉन फाइव की पावर नाइन और इधर ट्वेंटी फोर रखेंगे तो फाइव की पावर में आ जाएगा ट्वेल्व।
तो ये बन जाएगा सिक्सटी सी ट्वेंटी फोर और साथ में आ जाएगा फाइव का क्यूब। पर जरूरी नहीं है बेटा कि आपका आंसर थ्री हो, क्योंकि सिक्सटी सी ट्वेंटी फोर में से भी फाइव का फैक्टर आ सकता है। तो पावर ऑफ अ प्राइम जो है वो हम निकाल सकते हैं सिक्सटी सी ट्वेंटी फोर में, ये देखने के लिए कि इसमें से कितना फाइव आएगा। तो इसके लिए तरीका होता है एक एन फैक्टोरियल के अंदर अपन यहाँ पर कोई भी फाइव की पावर की, कोई भी प्राइम की हाईएस्ट पावर निकाल सकते हैं। तो मैं अभी वही तरीका लगा रहा हूँ। इन केस अगर आपको कोई कंसेप्ट नहीं आता है तो प्लीज कमेंट करके बताओ कि आपको इस पे वीडियो चाहिए। अगर सफिशिएंट नंबर ऑफ कमेंट्स आएंगे तो अपन इस पे एक वीडियो अलग से बना लेंगे। तो पहले सिक्सटी फैक्टोरियल में निकालते हैं फाइव की पावर। तो अपन सिक्सटी का फाइव से पहले डिवाइड करेंगे, क्वोशेंट इकट्ठा करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, फिर फाइव से ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे टू आएगा। अब आगे जाने की जरूरत नहीं है, डिवाइड नहीं होगा। तो सिक्सटी फैक्टोरियल में बेटा फाइव की पावर फोर्टीन आ रहा है। ट्वेंटी फोर फैक्टोरियल के अंदर अगर आप पावर ऑफ अ प्राइम निकालेंगे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी आता है, आगे और जाने की जरूरत है नहीं, तो इसमें फाइव की पावर फोर आएगा। थर्टी सिक्स के अंदर आ जाते बेटा, तो थर्टी सिक्स में फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव है और फाइव वन ज़ा फाइव है, तो ये बन जाएगा फाइव की पावर एट। ये दोनों सिंप्लीफाई होकर फाइव स्क्वायर देंगे। तो इस फाइव क्यूब के साथ साथ एक फाइव स्क्वायर इसमें से भी निकल कर आएगा। आई होप आपको पावर ऑफ अ प्राइम आता हो, नहीं तो प्लीज मुझे फीडबैक में जरूर बताएं। ये वाला आप देख सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर मल्टीनोमियल का आया है, जिसकी वैल्यू कांस्टेंट टर्म। अब बेटा constant term, term independent of x, इन सब का मतलब होता है कि वेरिएबल नहीं होना चाहिए। मतलब मान लो वेरिएबल एक्स है तो एक्स की पावर जीरो, तो इसका अपन जनरल टर्म लिखते हैं। कई बार जरूरी नहीं है एक ही टर्म आए, केसेस भी बन सकते हैं स्पेशली मल्टीनोमियल में। तो टेन फैक्टोरियल है, यहाँ alpha one factorial, alpha two factorial, alpha three factorial, ये तो कोफिशिएंट में आ जाएगा। बाकी चीजें पावर में चली जाएंगी। पावर में कैसे, जैसे थ्री एक्स क्यूब पे चला गया alpha one, minus two x square पे चला गया alpha two, five upon x की पावर फाइव पे क्या चला जाएगा अल्फा थ्री। और हमें पता है, हमें क्या पता है, हमें पता है कि alpha one, alpha two, alpha three इन सब का सम टेन आना चाहिए। तो अभी के लिए अपन एक्स इकट्ठा करते हैं और कांस्टेंट अलग कर देते हैं। तो ये टेन फैक्टोरियल अलग है, नीचे alpha one, alpha two, alpha three, three की पावर में एक अल्फा वन आ जाएगा, माइनस टू की पावर में एक अल्फा टू आ जाएगा और फाइव की पावर में एक अल्फा थ्री आ जाएगा। एक्स में अगर यहाँ देखेंगे तो हमारे पास थ्री अल्फा वन आएगा, टू अल्फा टू आएगा और फाइव अल्फा थ्री डिनोमिनेटर में बेटा तो माइनस फाइव अल्फा थ्री। तो अब यहाँ आपको केसेस लेने पड़ेंगे। एक्स की पावर क्या चाहिए हमें यहाँ पर जीरो, तो मतलब three alpha one plus two alpha two किसके बराबर आना चाहिए, फाइव अल्फा थ्री। ठीक है, तो अब यहाँ पर अपन अल्फा थ्री रख के केसेस बना सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि alpha one plus alpha two plus alpha three क्या आना चाहिए टेन। तो alpha one plus alpha two plus alpha three ten होते हुए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि three alpha one plus two alpha two बराबर फाइव अल्फा थ्री आ जाए। तो इसको लिख लेते हैं three alpha one plus two alpha three बराबर क्या होना चाहिए, टू अल्फा टू बराबर फाइव अल्फा थ्री। तो अगर मैं अल्फा थ्री को जीरो रखता हूं तो इनको भी जीरो होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि सबका सम टेन आना चाहिए, तो नॉट पॉसिबल। तो अल्फा थ्री को वन रख देते हैं, तो three alpha one plus two alpha two जो है इसको वन आना पड़ेगा, ये भी पॉसिबल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर कुछ मिलेगा ही नहीं कि सम वन आ जाए। फिर आप अल्फा, अच्छा तो ये फाइव वन ज़ा फाइव है, सॉरी हाँ, तो अल्फा थ्री को वन रखा है, तो अल्फा थ्री को वन रखेंगे तो ये फाइव बन जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर, तो मैं यहाँ टेबल बना लेता हूँ, alpha one, alpha two, alpha three, zero पे कुछ नहीं मिला, वन पे अगर अपन रखेंगे यहाँ तो उसके केस में जैसे यहाँ पे वन यहाँ वन आ जाए, पर फिर सम टेन नहीं आ रहा है ना, या यहाँ पे टू यहाँ पे वन आ जाए, नहीं बन रहा, तो ये भी चला जाएगा। फिर टू रखते हैं, तो अगर अपन यहाँ टू रखेंगे बेटा तो फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, तो three alpha one plus two alpha two की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन। अब अल्फा थ्री टू है, तो यहाँ पर अगर टू रखेंगे तो alpha one plus alpha two eight भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए। तो यहाँ से अब अपन केस बनाने के लिए कोशिश करें अगर, तो भी मेरे ख्याल से यहाँ पर नहीं आ रहा। जैसे अगर अपन यहाँ पर देखेंगे तो अल्फा टू की वैल्यू फाइव है, ये जीरो है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है ना, इनका सम एट होना चाहिए। और बाकी भी अगर आप लोगे, जैसे यहाँ पे थ्री लोग, ये टू लोगे, टू लोगे, तब भी नहीं बन पा रहा, सम टेन नहीं आ पा रहा, तो ये भी रिजेक्ट हो रहा है। थोड़ा और बड़ा नंबर लेते हैं बेटा, थ्री लेते हैं, थ्री लेंगे तो ये फिफ्टीन हो जाएगा, मतलब three alpha one plus two alpha two किसके बराबर आ जाएगा हमारे पास, फिफ्टीन। अब यहाँ पर क्योंकि ये थ्री हो चुका है तो अब alpha one plus alpha two इसके साथ सेवन चाहिए। ये केस बना सकते हैं क्या, ये अपन देखेंगे। तो अगर यहाँ देखेंगे तो क्या यहाँ कोई केस पॉसिबल है अपने पास, तो यहाँ पे थ्री और थ्री आ रहा है, पर थ्री और थ्री से हमें क्या कोई फायदा होगा, हमें यहाँ पर कोई फायदा नहीं मिलने वाला थ्री और थ्री लेने से। एक केस यहाँ ले सकते हैं बेटा, पहला केस मिल रहा है ये सिक्स और ये वन, थ्री वन जा थ्री, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो वन सिक्स थ्री ये एक बहुत इंपॉर्टेंट केस आ गया, और कोई थ्री पे मिल नहीं रहा। इसी तरह अब आप फोर रखेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, फोर रखेंगे तो three alpha one two alpha two बराबर ट्वेंटी, यहाँ एक और आ जाएगा ये सिक्स और ये वन, पर ये सिक्स ये वन पर ये बैठेगा नहीं क्योंकि ये फोर है, तो अब इनका सम सिक्स आना चाहिए, ज्यादा जा रहा है। तो मुझे एक ही केस मिला है, आपको और कोई केस मिला हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। जैसे वन सिक्स थ्री आ गया तो अब आप यहाँ पे वन सिक्स थ्री, इधर भी आप पे यहाँ पर यहाँ कोफिशिएंट जो हमने बनाया था ये वाला, इसके अंदर आप alpha one alpha two alpha three की जगह वन सिक्स थ्री लेकर देख सकते हैं। टू की हाईएस्ट क्या पावर आ रही है कॉमन, दूसरा वाला तो बेचारा ऑड है। तो मल्टीनोमियल में केसेस बनाने पड़ेंगे और बहुत केयरफुली आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ट्वेंटी नाइन्थ जो है ये इनका एनटीए का फेवरेट क्वेश्चन है, क्यों है अभी आपको पता चलेगा थोड़ी देर में। बोल रहा है इसमें कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर नाइन और इसमें कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर नाइन, तो एक तो ये लेंदी हो जाता है सवाल क्योंकि दो बार करना है। तो अब क्या होगा, पर ये सिंपल है, जनरल टर्म लिखेंगे इलेवन सी आर है ना, कलर चेंज करते हैं यार, बोर हो गए, ग्रीन पे आ जाते। Eleven C R alpha x cube की पावर में अपने पास आ जाएगा इलेवन माइनस आर और साथ में वन बाई बीटा एक्स की पावर आर. तो एक्स के अलावा सारा कचरा अलग करेंगे बेटा, इलेवन सी आर अल्फा की power 11 minus are, beta की पावर आर. एक्स में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो 33 माइनस थ्री आर है और नीचे आर और आ रहा है, तो बेटा ये बन जाएगा 33 माइनस फोर आर और ये नाइन के बराबर आना चाहिए। सॉल्व आई थिंक आप कर लेंगे यहाँ से, तो आर सिक्स आएगा, ये बन जाएगा इलेवन सी सिक्स, अल्फा की पावर इलेवन माइनस सिक्स, बीटा की पावर सिक्स, और ये इसके अंदर एक्स की पावर नाइन के माइनस नाइन के कोफिशिएंट के बराबर है, यानी इलेवन सी आर। यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा इसके केस के अंदर देखेंगे तो अल्फा एक्स की पावर इलेवन माइनस आर और minus one by beta x cube की पावर आर. फिर से अपन क्या करेंगे, कोफिशिएंट्स अलग करेंगे, इलेवन सी आर अल्फा की power eleven minus r minus one by beta की पावर आर, और एक्स की पावर इलेवन माइनस आर ऊपर थ्री आर नीचे आ जाएगा। इलेवन माइनस फोर आर बन रहा है और इसकी वैल्यू माइनस नाइन होनी चाहिए, तो यहाँ से आर की वैल्यू फाइव आ जाएगी बेटा। तो यहाँ पर आप फाइव रख सकते हैं, तो अगर फाइव रखेंगे तो ये आ जाएगा इलेवन सी फाइव अल्फा की पावर इलेवन माइनस फाइव और माइनस वन बाई बीटा की पावर में फाइव है, तो माइनस वन बाई बीटा की पावर में क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा हमारे पास इसके केस के अंदर। अब यहाँ पर अगर अपन देखेंगे तो अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको इलेवन सी सिक्स और इलेवन सी फाइव को क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। तो eleven C six eleven C five को अपन कैंसिल कर देंगे। यहां से अब जैसे अल्फा से ये वाला अल्फा कट होगा तो अल्फा बचेगा, बीटा की पावर सिक्स बीटा की पावर फाइव के ऊपर आ जाएगा तो अल्फा बीटा माइनस वन आ रहा है, तो अगर अल्फा बीटा माइनस वन आ गया तो अल्फा बीटा होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन। तो ये वाला क्वेश्चन भी डायरेक्टली अपन क्या कर सकते हैं, बाइनोमियल कोफिशिएंट से कर सकते हैं। ऐसे काफी सारे क्वेश्चन आए हैं जो अपन जब आगे देखेंगे तो हमें वापस पता चलेगा। फिर ये वापस कांस्टेंट टर्म आ गया, तो मैंने बोला था कांस्टेंट टर्म है, टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस हमें देखने को मिलेंगे। तो कांस्टेंट टर्म का मतलब फिर से क्या हो जाएगा, एक्स की पावर जीरो। तो इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, जनरल टर्म निकालना पड़ेगा। अब जनरल टर्म अपन इसके अंदर कैसे निकाल सकते हैं, यहाँ पर अपन लिखेंगे वापस नाइन सी आर एक्स की power five by two upon two और इसके साथ क्या आ जाएगा हमारे पास नाइन माइनस आर और माइनस फोर अपॉन एक्स की पावर एल दे रखा है, इसके साथ आ जाएगा आर। तो फिर से आप क्या करोगे, अलग अलग करोगे, नाइन सी आर अलग, माइनस फोर की पावर आर अलग, नीचे टू की पावर नाइन माइनस आर भी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। एक्स की पावर में यहाँ पर अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे फाइव बाई टू से तो ये आ जाएगा forty five minus five r by two और नीचे माइनस का एक एल आर आ जाएगा ऐसा। और कांस्टेंट टर्म हमें बोल रखा है तो मतलब ये जीरो जाना चाहिए और ये जीरो जाएगा, उसके बाद अपन इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो इस बार ये माइनस एट्टी फोर दे रखी है, तो ये अब हमें सोचना पड़ेगा आर क्या रख सकते हैं ना। <coughs> तो जैसे नाइन सी आर है, माइनस फोर की पावर आर, ऊपर लिख देता हूं दिखेगा नहीं, नाइन, नाइन सी आर है, माइनस फोर की पावर आर, टू की पावर नाइन माइनस आर और ये माइनस एटी फोर के यहाँ पर अगर अपन देखेंगे तो बराबर आ रहा है। तो इसके अंदर अगर आपको थोड़ा सा आइडिया होगा ना तो बड़ा हेल्पफुल हो जाएगा। नाइन सी थ्री एट्टी फोर होता है और अगर अपन यहाँ पे थ्री रखेंगे ऊपर माइनस फोर की पावर थ्री बन जाएगा और नीचे टू की पावर सिक्स, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे और माइनस साइन आ जाएगा। तो ये आप ट्रायल और एरर और ऑब्जर्वेशन से देख सकते हैं बेटा कि आर थ्री आएगा, वही आर थ्री आप यहाँ पे रख देंगे तो forty five minus fifteen thirty, thirty का आधा फिफ्टीन, और यहाँ पर भी आर थ्री रख देंगे तो यहां से हमारे पास एल की वैल्यू फाइव के बराबर आ जाएगी। तो एक बार एल फाइव आ गया तो हमें पता चल जाएगा कि यार यहाँ पे एक्स की पावर फाइव है और यहाँ एल फाइव का मतलब एक्स की पावर माइनस थ्री है, तो अब यहाँ भी एल फाइव रख दो, यानी एक्स की पावर माइनस फिफ्टीन का कोफिशिएंट पूछा है। तो अब आप इसके अंदर जनरल टर्म की हेल्प से एक्स की पावर माइनस फिफ्टीन का निकाल सकते हैं। तो कई बार कोफिशिएंट देके मिसिंग पावर पूछ लेते हैं, तो वहां आपके ऑब्जर्वेशन, ट्रायल एंड एरर, इनकी पावर काम आती है, ठीक है। और ये चीज यहां पर भी दे रखी है, जैसे इसके अंदर बोल रखा है पहले x की पावर माइनस वन निकालो, फिर आप x की पावर माइनस थ्री निकालो, है ना। तो ये अब आप कर सकते हो। सबसे पहले आप जनरल टर्म लिखेंगे फिफ्टीन सी आर, है ना, फिर यहाँ पर आएगा टू एक्स की पावर वन बाय फाइव, ऊपर आएगा फिफ्टीन माइनस आर और नीचे आ जाएगा माइनस वन अपॉन एक्स की पावर वन बाय फाइव और इसकी पावर में क्या आ जाएगा अपने पास आर आ जाएगा। तो अब यहां से अपन जनरल टर्म बना सकते हैं, तो कोफिशिएंट में फिफ्टीन सी आर आएगा, टू की पावर में फिफ्टीन माइनस आर आएगा, माइनस वन की पावर में भी आर आ जाएगा। एक्स की पावर को अगर अपन इकट्ठा कर लेंगे यहाँ पे तो fifteen minus R by five ऊपर आ रहा है और आर बाय फाइव जो आ रहा है ये नीचे आ रहा है। तो अब ये आई थिंक सिंपल हो गया यहाँ से, जैसे एक्स की पावर माइनस वन चाहिए तो आप इसको माइनस वन कर दो, एक्स की पावर माइनस थ्री चाहिए तो आप माइनस थ्री कर दो। दोनों को m और n मान के फिर m into n into n पूछा है, तो किसी ना किसी तरह ये लोग इसे लेंदी बनाने का तरीका ढूंढ लेते हैं। बट पॉइंट ये है at the end of the day कि क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं और हम कर सकते हैं। अब वो मैंने आपको बोला था फेवरेट क्वेश्चन, अब देखो वहां पे x की पावर नाइन और माइनस नाइन था, यहां पर क्या कर दिया इन्होंने फिफ्टीन कर दिया और माइनस फिफ्टीन, और एज इट इज देखो सेम टाइप का क्वेश्चन बना दिया। और जैसे वहां अपन ने अल्फा बीटा माइनस वन निकाला था, वैसे यहां आप ए बी निकालने की कोशिश कर सकते हैं। तो पैटर्न सेम है, लेंदी बना देंगे और क्वेश्चन को किसी ना किसी फॉर्म में रिपीट करवा देंगे। कांस्टेंट टर्म, एक्स का कोफिशिएंट और ऐसे सवाल जैसे ये है। <coughs> तो यहाँ टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी की बात कर रहे हैं, वहां कांस्टेंट टर्म बोला था, टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी मतलब टी की पावर जीरो पर अब इसमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स का ट्विस्ट दे दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहे हैं। तो सबसे पहले तो टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी निकालते हैं। तो टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी कैसे निकालेंगे अपन, एन सी आर, फिर टी स्क्वायर एक्स की पावर वन बाय फाइव है, इसमें यहाँ पर क्या आ जाएगा फिफ्टीन माइनस आर, फिर वन माइनस एक्स की पावर हमारे पास है यहाँ पे वन बाई टेन, नीचे हमारे पास है टी और इसमें आ जाएगा आर। तो अब अपन फिर से क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अलग अलग कर लेते हैं। अलग अलग करेंगे तो फिफ्टीन सी आर कोफिशिएंट में आएगा, x की power 15 minus r by five coefficient में आएगा और 1 माइनस एक्स की पावर आर बाई टेन ये भी कोफिशिएंट में आ जाएगा। साथ में क्या बचेगा टी की पावर में अगर अपन देखें, टी स्क्वायर था, टू से मल्टीप्लाई हो गया, थर्टी माइनस टू आर बन गया, नीचे टी की पावर आर है तो माइनस में आ गया। अब ये जीरो कर देंगे क्योंकि टी की पावर जीरो बोला है, तो अगर इसको जीरो करेंगे अपन तो आर टेन आ जाएगा। अब इस आर बराबर टेन को यहाँ रख दो, क्या बन रहा है देखो, मजेदार टर्म बन रहा है फिफ्टीन सी टेन, एक्स की power fifteen minus ten by five और वन माइनस एक्स की पावर टेन बाई टेन। अब ये तो सिंपल क्या हो गया, क्वाड्रेटिक, उल्टा क्वाड्रेटिक है तो मैक्सिमम वैल्यू वर्टेक्स पर आ जाएगी, वो भी अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना। तो इसके केस के अंदर डिफरेंशिएशन जीरो से भी आप निकाल सकते हैं, सिमेट्री से भी हाफ देख सकते हैं, क्वाड्रेटिक से भी देख सकते हैं। तो यहाँ आप हाफ रख के वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, तो चीजें मिक्स एंड मैच चलती रहेगी। कभी ट्रिग्नो डाल देंगे, कॉस थीटा डाल देंगे, साइन थीटा डाल देंगे, है ना। इसके अंदर भी देखो अल्फा पूछा है, वैल्यू डाल दी, टर्म विदाउट एक्स 22 सी आर, एक्स की पावर टू बाई थ्री के साथ 22 minus r, alpha by x cube के साथ क्या आ जाएगा आर। फिर से आप क्या करोगे, कांस्टेंट वाला टर्म अलग कर देंगे सर, फिर x की पावर में आप 44 minus r by three minus three r, ये आप जीरो कर देंगे। तो यहां से बस सॉल्व करना है, है ना। <coughs> तो यहां से अगर अपन सॉल्व करेंगे तो यहां से हमारे पास आर फोर आ जाएगा, उसको बस यहां रख दो, तो इसकी वैल्यू अपन बराबर, हाँ ये मैं नहीं कह रहा कि लेंदी नहीं है, लेंदी हो सकता है ट्वेंटी टू सी फोर, पर ये आपके फ्री के मार्क्स है बेटा। अगर ये क्वेश्चन आता है और आप अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो फ्री के मार्क्स है। और मैं आपको आज लास्ट में पीडीएफ भी दिखाऊंगा अप्रैल वाला, और आप खुद मानेंगे कि कितने क्वेश्चन आते हैं इसके, है ना। अब ये बोल रहा है स्मॉलेस्ट नंबर बताओ जिसमें टर्म जो है वो बीटा एक्स की पावर माइनस अल्फा आ रहा है, जहां अल्फा पॉजिटिव है। तो बीटा एक्स की पावर माइनस अल्फा आ रहा है, अल्फा पॉजिटिव है, मतलब, मतलब ये बोलना चाह रहा है कि एक्स की जो पावर है वो क्या होनी चाहिए, नेगेटिव। तो आप वो स्मॉलेस्ट नंबर बताओ जिसमें एक्स की पावर क्या है, नेगेटिव। तो इंग्लिश में उलझा देते हैं अपन को यार, है ना। थर्टी सी आर एक्स की पावर टू बाई थ्री, साथ में क्या आ जाएगा थर्टी माइनस आर, साथ में टू बाई एक्स क्यूब की पावर आर. तो यार ये कांस्टेंट का कचरा तो देखो अलग करना पड़ेगा। एक्स की पावर देखेंगे तो sixty minus two r by three minus three r. अब हमें देखना है कि ये नेगेटिव कब होता है, तो सिक्सटी माइनस इलेवन आर बन रहा है आई थिंक नेगेटिव। आर बराबर फाइव पे पॉजिटिव है, सिक्सटी बाई इलेवन से जस्ट बड़ा, सबसे छोटा लेना है तो आर हो जाएगा सिक्स, जब जस्ट सबसे छोटा। अब इसको यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें पूछ रहा है अल्फा बता दो, अल्फा क्या होगा, तो हमें तो अल्फा जानना है, हमें तो टर्म भी नहीं जानना, तो यहाँ पे आर सिक्स रख के देख लेंगे अल्फा क्या आ रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं, है ना। अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग टाइप ऑफ क्वेश्चन पे ले जा रहा हूं, जहां पर आपको एक बार में बाइनोमियल से नहीं आएगा, आपको उसके टुकड़े करने पड़ेंगे। समझ रहे हो मेरी बात? <coughs> तो यहां पर देखो ये एक एक्सपेंशन है और साथ में Binomial है, तो अपन इसको अलग अलग कर सकते हैं। अलग अलग कैसे कर सकते हैं? जैसे पहले अपन ने निकाल लिया one into five x cube by two minus one by five x square की पावर इलेवन, फिर माइनस एक्स स्क्वायर से भी इसको मल्टीप्लाई कर दो five x cube by two minus one by five x square की पावर इलेवन, फिर लास्ट में थ्री एक्स क्यूब से भी मल्टीप्लाई कर दो five x cube by two minus one by five x square की पावर में क्या आ जाएगा इलेवन। और अब हमें टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स चाहिए बेटा, तो सब में से बनाएंगे। जैसे इसमें बाहर कुछ भी कचरा नहीं है तो एक्स की पावर जीरो निकाल लेंगे। इसमें एक्स स्क्वायर है, टर्म इंडिपेंडेंट कब होगा? जब एक्स स्क्वायर को काटने वाला कोई होगा। एक्स स्क्वायर को कौन काट, काट सकता है बताओ? एक्स की पावर माइनस टू, तो इसमें से एक्स की पावर माइनस टू निकालोगे। या एक्स क्यूब बाहर है तो आप इसमें से एक्स की पावर माइनस थ्री निकालोगे। तो अपन इसका जनरल टर्म लिखते हैं। जनरल टर्म क्या आएगा? Eleven C R five x cube by two की पावर में आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे इलेवन माइनस आर और minus one by five x square की पावर में आ जाएगा आर। तो ये इलेवन सी आर बन जाएगा फाइव बाई टू की power eleven minus r minus one by five की पावर आर. ये कोफिशिएंट इकट्ठे करने में काम आएगा। एक्स की पावर यहाँ से थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे बेटा thirty three minus three r और इधर से टू आर आएगा तो thirty three minus five r. तो अब जरूरी नहीं है कि आपको हर जगह मिलेगा, है ना, ऐसा जरूरी नहीं। जैसे thirty three minus five r zero हो सकता है क्या? नहीं, फ्रैक्शन में आएगी वैल्यू थर्टी थ्री बाई फाइव। क्या thirty three minus five r minus three हो सकता है क्या? नहीं, थर्टी सिक्स बाई फाइव आएगी। क्या माइनस टू हो सकता है? बिल्कुल, thirty three minus five r को अगर आप माइनस टू लोगे तो आर की वैल्यू सेवन आ जाएगी, ठीक है। तो यहां पर अब आर सेवन पर इसमें एक चीज का बहुत ध्यान रखना है बेटा, बाहर भी कोफिशिएंट है। जैसे अगर यहां से कुछ आएगा तो माइनस से मल्टीप्लाई होगा, इधर से कुछ आता अगर तो प्लस थ्री से मल्टीप्लाई होता, तो ये भूलोगे तो आंसर गलत आ जाएगा। तो मैं यहाँ सेवन तो रख दूंगा इसमें, लेकिन बाहर यहाँ माइनस है, इसको अपन को नहीं भूलना है। तो माइनस आ जाएगा eleven C seven five by two की power eleven minus seven minus one by five की पावर सेवन। तो इस तरह से स्प्लिटिंग वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। ये स्प्लिटिंग का क्वेश्चन है जहां पर Binomial इंटू Binomial है, तो बेटा डायरेक्टली स्प्लिट नहीं कर सकते, तो यहाँ मल्टीनोमियल की तरह केसेस बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे x का और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट दे रखा है, तो अब आप सोच के देखो x और एक्स स्क्वायर कैसे बन सकता है। तो मैं उसके लिए क्या करूंगा, मैं दोनों का जनरल टर्म लिख दूंगा, ठीक है। तो जैसे मैं इसका जनरल टर्म लिखता हूं तो ये क्या हो जाएगा अपने पास, पी सी आर वन की power p minus r x की पावर p, और आर हमें पता है जीरो से पी के बीच में आएगा। फिर इधर कोई दूसरा वेरिएबल ले लेते हैं, क्यू सी एस वन की power q minus s minus x की पावर एस। तो वन पे कोई भी पावर है वन आता है, तो बाकी क्या कचरा है बाहर, P C R Q C S और एक माइनस वन की पावर यहाँ सॉरी एस था, ये बाहर आ जाएगा और एक्स की पावर ऐड होके बन जाएगी बेटा पी प्लस एस। अब केसेस लेना शुरू करेंगे, जैसे एक्स बनाना है तो एक्स कब होगा, जब ये वन आएगा, तो दो ही केस है, वन जीरो जीरो वन। तो यहां पर रख देते हैं अपन आर की जगह वन, एस की जगह जीरो, आर की जगह जीरो, एस की जगह वन। तो क्या बन जाएगा, P C zero Q C one minus one की power one plus P C one Q C zero minus one की पावर जीरो। थोड़ा सॉल्व करने का कष्ट करेंगे बेटा, ये वन है ये क्यू है, तो माइनस क्यू प्लस पी ये आ जाएगा माइनस थ्री। एक इक्वेशन आ गई। दूसरी इक्वेशन के लिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट भी दे दिया, बताओ, है ना। तो यहाँ पर टू कैसे बना सकते हैं, two zero zero two one one, तो two zero zero two one one से बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, पहले टू जीरो रखते हैं, P C two Q C zero minus one की power zero, P C one Q C one minus one की पावर वन। लेंदी है आई एग्री, पर आंसर निकाल सकते हो। P C zero Q C two minus one की पावर टू। सॉल्व करते हैं, ये है P P minus one by two factorial, इधर आएगा P into Q into minus का वन, और फिर इधर वापस माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, तो Q Q minus one by two factorial, ये माइनस फाइव दिया हुआ है। तो अब आप जैसे P को Q माइनस थ्री रख के क्वाड्रेटिक सॉल्व करेंगे, P Q ले लेंगे, पॉजिटिव होंगे P Q क्योंकि NCR है, तो P आ जाएगा, Q आ जाएगा, सब कुछ आ गया। फिर एक्स क्यूब पूछा है, तो अब ये थोड़ा लेंदी है, एक्स क्यूब पूछा है तो इसके चार केस बनेंगे, zero three three zero two one one. Point ये है कि स्प्लिट किया जा सकता है या Binomial इनटू Binomial के केसेस बनाए जा सकते हैं, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर जैसे यहाँ पर भी केसेस हैं, बोल रहा है ऐसे कितने कितने पॉजिटिव इंटीजर के हैं कि इसका कांस्टेंट टर्म टू की पावर एट इंटू एल आ रहा है, एल ऑड है, तो टू की पावर एट इंटू एल का क्या मतलब है कि जो इसका कांस्टेंट टर्म होगा उसमें से टू की पावर एट बाहर आनी चाहिए। तो कैसे लिखेंगे अपन इसका term, twelve C R two x cube की पावर ट्वेल्व माइनस आर और थ्री बाई एक्स की पावर के के साथ क्या लिख देंगे आर। तो कांस्टेंट टर्म अपन अलग ले लेंगे बेटा, है ना। देखो थ्री की पावर से तो कुछ भी नहीं मिलने वाला है ना, टू मिलेगा या तो ट्वेल्व सी आर से या फिर हमें टू कहाँ से मिलेगा, टू से, यहीं से मिल सकता है। तो अब आप यहाँ केसेस लेंगे, जैसे ना थर्टी सिक्स बराबर three R plus K R आ रहा है, तो उधर भेज देंगे तो ये ऐसा बन जाएगा। अब के भी एक होल नंबर है, आर भी एक होल नंबर है, तो इसके लिमिटेड केसेस हो सकते हैं। और आर हमें पता है कि जीरो से ट्वेल्व के बाहर तो जाएगा नहीं, तो यहाँ पर जैसे आर क्या ले सकते हैं, आर वन हो जाए, है ना, और ये वाली चीज जो है, अच्छा के, के कैसा है, पॉजिटिव इंटीजर, तो के प्लस थ्री जो होगा, क्योंकि के वन या वन से बड़ा है तो के प्लस थ्री फोर या फोर से बड़ा होगा, तो आप समझ रहे हो केस लिमिटेड हो रहे हैं। वन थर्टी सिक्स हो सकता है, है ना, टू एटीन हो सकता है, है ना, थ्री ट्वेल्व हो सकता है, या फिर, या फिर फोर नाइन हो सकता है, सिक्स सिक्स हो सकता है, नाइन फोर, इसके नीचे नहीं जा सकते। तो इन पे हमें चेक करना पड़ेगा। जैसे ट्वेल्व सी वन टू की पावर इलेवन, अब ये ऑलरेडी टू की पावर एट से बड़ा हो गया, नहीं ले सकते। ट्वेल्व सी टू, टू की पावर टेन ऑलरेडी टू की पावर एट से बड़ा है, हमें यहाँ पे क्या निकालना है, टू की पावर एट चाहिए भाई, है ना। <clears throat> थ्री रखो, ट्वेल्व सी थ्री, टू की पावर में क्या आ जाएगा नाइन, ये भी बड़ा हो गया। अब ट्वेल्व सी फोर टू की पावर एट, हमें लग रहा है एट है, पर यहाँ से भी इवन नंबर आएगा, आप ये कैलकुलेट करना पड़ेगा, ये टू हंड्रेड टेन आता है शायद, अगर मैं भूला नहीं हूं तो।
है ना। फिर आप ट्वेल्व सी सिक्स लोगे तो टू की पावर ट्वेल्व माइनस सिक्स, तो अभी आप निकाल के देखोगे अगर टू स्क्वायर ही आया तो ये ओके है, नहीं आया तो नॉट ओके है। फिर आप नाइन लो के देखोगे तो केसेस देखने भी हमें पड़ सकते हैं। और क्योंकि आप वीडियो के एंड तक मेरे पास बने रहे तो मैं आपको दो बहुत अच्छी बातें बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको एक बार नेगेटिव Binomial के दो क्वेश्चन कराऊंगा प्रैक्टिस में, और फिर मैं आपको अप्रैल के पेपर पे ले जाऊंगा। तो नेगेटिव Binomial कैसे काम आता है बताता हूं। जैसे मान लो मैंने आपसे पूछा कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर सिक्स इन वन माइनस एक्स की power four upon one minus x और होल पावर में मान लो हमारे पास है, एग्जाम्पल ले लेते हैं जैसे सिक्स। तो अपन इसमें क्या करते हैं बेटा, Binomial अलग कर लेते हैं, नेगेटिव Binomial अलग कर लेते हैं। नेगेटिव Binomial का फॉर्मूला बताया था, एन चीजें आर बैगर वाला भी आपको। Binomial का उतना ही एक्सपेंशन लिखते हैं जितना इससे छोटा है। तो जैसे अपन इसको लिख लेंगे पहला सिक्स सी जीरो, फिर minus six C one x की पावर फोर। अब मैं आगे क्यों नहीं लिखना चाहता हूं, क्योंकि अब आगे सिक्स सी टू एक्स की पावर एट आ जाएगा जो सिक्स से बड़ा है, तो अब इसके आगे के सारे टर्म्स मेरे किसी काम के नहीं है, तो बस ये दो ही टर्म बचे। अब अपन इसको क्या कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं। सिक्स सी जीरो होता है वन, उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, फिर सिक्स सी वन होता है सिक्स, इसको भी अपन यहाँ से मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब आप x की पावर सिक्स इसमें निकालें, इसमें बेटा x की पावर फोर ऑलरेडी बाहर है तो एक्स स्क्वायर निकालेंगे। छह चीजें छह बैगर में बांटेंगे, six plus six minus one C six minus one. यहां मैंने आपको कहा था ये मल्टीप्लाई करना मत भूलना, सिक्स बाहर है। इधर टू चीजें छह बैगर में बांटेंगे, two plus six minus one C six minus one, ये आपका आंसर हो गया। और इसका अच्छा क्वेश्चन बनाना चाहेंगे तो कैसे कर सकते हैं, आपको इस तरह से एक जीपी भी दे सकते हैं बेटा, और इसकी पावर दे दी थ्री। अब पूछ लेंगे x की पावर, आप हमें बताओ, मान लो एट का कोफिशिएंट, तो पहले जीपी का सम निकालो, चार टर्म है, वन माइनस एक्स की power four upon <coughs> one minus x. अब इसे अपन क्या कर देंगे, अलग अलग कर देंगे इस तरह से। और अब अपन इसके अंदर क्या करेंगे, x की पावर एट निकाल सकते हैं, तो Binomial उतना ही खोलोगे जितना हमें जरूरी है। टेन सी वन एक्स की पावर फोर, फिर टेन सी टू एक्स की पावर एट। आगे अब हमें एक्सपेंड नहीं करना, ट्वेल्व आ जाएगा। फिर अब अपन ने जैसे अभी ऊपर किया, तीनों टर्म को मल्टीप्लाई कर करके अलग करेंगे, हर एक में से x की पावर एट नेगेटिव Binomial के फॉर्मूला से निकालेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज अप्रैल वाले में मैं आपको दिखाना चाहता हूं, आप देखें कि रिसेंट में कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे, मैं सर्कल करता हूं तो देखो ratio of coefficient term beginning से और एंड से। अगर आपको बिगनिंग से पूछा है ए प्लस बी की पावर एन में, तो आप जैसे इसमें लिखते हो एन सी आर ए की पावर एन माइनस आर बी की पावर आर लिख दो। अगर एंड से टर्म पूछे तो घबराना नहीं है बेटा, ए प्लस बी की जगह बी प्लस ए कर दो और स्टार्टिंग से ही टर्म निकाल दो। तो ये पूछ लिया इन्होंने, है ना। थर्ड देखो कोफिशिएंट, यहाँ पर भी कोफिशिएंट, और ये वही जो मैंने कहा था इनका फेवरेट सवाल है, वही वाली चीज यहाँ पर आ गई है ना। फिर वापस आप देखोगे कोफिशिएंट्स का रेशियो, यहाँ पर फिर से कांस्टेंट टर्म है ना, फिर यहाँ पर वापस डिफरेंस ऑफ कोफिशिएंट, मतलब ऑलमोस्ट हर दूसरा सवाल अगर आप कोई भी शिफ्ट उठा के देखोगे ना, ये वापस इनका फेवरेट सवाल, कितने सारे सवाल है, ये वापस मिल गया। ये मल्टीनोमियल का आप ट्राई कर सकते हैं, है ना, स्क्रीनशॉट ले लो, होमवर्क में करके मुझे आंसर बताना। ये अभी अपन ने जस्ट सॉल्व किया था, ठीक है, तो ये आ गया। अच्छा <clears throat> ये आप देखना नंबर ऑफ इंटीग्रल टर्म्स, ये कोफिशिएंट का नहीं है, पर नंबर ऑफ इंटीग्रल टर्म्स में क्या होता है, पावर जो होती है वो फ्रैक्शन में नहीं आती, तो इसमें लिखते अपन जनरल टर्म ही है और प्राइम फैक्टराइजेशन का लिखते हैं। अगर कोई प्राइम नहीं है तो उसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर देते हैं और लिखते इसका प्राइम फैक्टराइजेशन है। फिर अपन आर की वो पावर ले लेते हैं ताकि ये इससे भी डिवाइड हो जाए, ये इससे भी डिवाइड हो जाए। तो ये सारे उसी की एप्लीकेशन है। ये देखो term from end, three consecutive terms, ये सम वाला आ गया। तो रिमाइंडर वाला मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, आप देखेंगे। और आई होप binomial का अब अपनी एक अच्छी प्रोबेबिलिटी बन गई है कि अपन binomial का सवाल कर पाएंगे। और ऐसे ही जल्दी एक और वीडियो के साथ मिलेंगे। पसंद आया तो प्लीज प्लीज लाइक करें। मैं बहुत ज्यादा नहीं बोलता बट, uh, अच्छे से एफर्ट डालने की कोशिश कर रहे हैं, तो सपोर्ट मिलेगा तो मजा आएगा। और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, नहीं किया है तो। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ बेटा, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।